ओम गण गणपते नमः। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों 7 सितंबर दिन शनिवार को का पर्व मनाया जाएगा। इस बार पूरे 500 वर्षों बाद गणेश चतुर्थी पर धन लक्ष्मी योग शिवयोग के साथ ही कई अन्य शुभ संयोग बन रहे हैं। इन दिव्य दुर्लभ संयोग में गुड़ के ये आसान से उपाय जरूर करें। गुड़ के गुप्त चमत्कारी उपाय अगर आप इस गणेश चतुर्थी भगवान श्री गणेश के जन्मोत्सव के दिन कर देते हैं तो भगवान श्री गणेश के साथ ही आपको मां लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा। वर्षों पुरानी गरीबी दूर हो जाएगी, आपके बंद किस्मत के ताले भी खुल जाएंगे, जीवन के सभी कष्टों से आपको मुक्ति मिलेगी। भगवान श्री गणेश की कृपा से रातों रात किस्मत चमक जाएगी। दोस्तों गणेश चतुर्थी का पर्व हर वर्ष भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गणेश चतुर्थी के दिन भगवान शिव और माता पार्वती के पुत्र प्रथम पूज्य गणेश का दोपहर के समय प्राकट्य हुआ था। इसी उपलक्ष्य में हर वर्ष ये बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। भगवान गणेश विघ्नहर्ता और विघ्नकर्ता दोनों हैं, जहां वे विघ्न विनाशक हैं और दुष्टों के लिए विघ्नहर्ता भी हैं। ज्योतिष शास्त्र में इस शुभ दिन के लिए कुछ विशेष उपाय बताए गए हैं। इन उपायों के करने से व्रत का 100 गुना फल मिलता है और जीवन के सभी विघ्न भी दूर हो जाते हैं। आइए जानते हैं गणेश चतुर्थी के दिन गुड़ से किए जाने वाले इन उपायों के बारे में। दोस्तों अगर आप भगवान श्री गणेश के सच्चे भक्त हैं, भगवान श्री गणेश को अपने घर बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश ओम गण गणपतये नमः जरूर लिखें। वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूजफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। गुड़ मीठा होता है और रिश्तों को भी मीठा बनाता है। स्वाद और सेहत के साथ गुड़ पूजा और टोटके के भी काम में आता है। आइए जानते हैं गुड़ के ऐसे खास चमत्कारी उपाय जो हर संकट से आपको बचाएंगे। दोस्तों अगर आप धन की कमी से परेशान हैं, कर्ज आपके ऊपर बहुत चढ़ गया है लेकिन उसे आप उतर नहीं पा रहे, आपके घर में करीबी जाती है लेकिन टिकता नहीं है, किसी भी कार्य में सफलता नहीं मिल पाती, तो आप धन लाभ के लिए करें ये अचूक उपाय। गणेश चतुर्थी के शुभ अवसर पर सुबह स्नान करने के बाद भगवान गणेश को गुड़ में देसी घी मिलाकर भोग लगाएं। इसके बाद इसे किसी गाय को खिला दें। ऐसा करने से व्यक्ति के लिए धन आदि योग बनते हैं। वहीं गणेश चतुर्थी के दिन गुड़ से छोटी-छोटी 21 गोलियां बनाकर गणेश मंदिर में दूर्वा के साथ इन गोलियों को अर्पित करने से मनचाही इच्छा पूरी होती है। गणेश चतुर्थी के दिन इस उपाय से कष्ट होंगे दूर। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार गणेश चतुर्थी के दिन महिलाएं गुड़, घी, नमक, दूर्वा, पुआ आदि चीजों को पहले सास ससुर या माता को दें। वहीं पुरुष इन चीजों को पहले गणेश जी को अर्पित करें। ऐसा करने से सौभाग्य में वृद्धि होगी और भगवान गणेश का आशीर्वाद प्राप्त होगा।
साथ ही पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा और सभी कष्ट धीरे धीरे दूर होंगे। गणेश चतुर्थी के दिन इस उपाय से होगी उन्नति। दोस्तों, गणेश चतुर्थी पर शिव चतुर्थी का संयोग भी बना हुआ है, इसलिए इस दिन भगवान गणेश के साथ भगवान शिव की भी पूजा अर्चना करें। भगवान गणेश को दोपहर के समय गेंदे के फूल, मोदक, सिंदूर, ग्यारह दूर्वा और गुड़ का नैवेद्य अर्पित करें। फिर प्रदोष काल में पास के शिवालय में जाकर शिवलिंग की पूजा अर्चना करें। ऐसा करने से आपके हर कार्य सिद्ध होते हैं और नौकरी व व्यवसाय में उन्नति के योग बनते हैं। गणेश चतुर्थी के दिन इस उपाय से दूर होंगी सभी समस्याएं। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणेश को पूजन में घी और गुड़ का भोग लगाएं और पूजा में लाल वस्त्र और लाल चंदन का भी प्रयोग करें। फिर सत्रह बार दूर्वा अर्पित करते समय ओम गम गणपत्ये नमो नमः मंत्र का जप करें। इसके बाद गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें। पूजा करने के बाद घी और गुड़ गाय को खिला दें और गरीब व जरूरतमंद को दान करें। ऐसा करने से धन संबंधित समस्या दूर होगी और आपकी हर समस्या का हल निकल आएगा। दोस्तों, अगर आपको किसी भी प्रकार का भय हो तो आपको लगता है आपके ऊपर किसी ने कुछ कराया धारा है, कोई दुश्मन है जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है, आपको नकारात्मक पूजा का एहसास होता है, सपने में आपको डर लगता है, तो तांबे के बर्तन में गुड़ रखकर हनुमान जी के मंदिर में दान दें और वहीं बैठकर धूप दीप जलाकर हनुमान चालीसा का पाठ करें। ऐसा कुछ मंगलवार और शनिवार को करें। फिर जब भी समय मिले तो श्रद्धा अनुसार करते रहें। इससे आपके जीवन का हर प्रकार का भय समाप्त होगा। दोस्तों, अगर आपकी जन्म कुंडली में सूर्य कमजोर है, आपके व्यापार में उन्नति नहीं हो रही है, क्या नौकरी नहीं लग पा रही है, आपके उच्च पद नहीं मिल पा रहा है, समझ में मान सम्मान प्राप्त नहीं होता, तो गुड़ खाकर जल पीकर कार्य प्रारंभ करें। बहते पानी में गुड़ बहाएं। 800 ग्राम गेहूं व 800 ग्राम गुड़ रविवार से 8 दिन तक मंदिर में भेंट करें। सूर्य द्वादश भाव में हो तो बंदरों को गुड़ खिलाएं। ऐसा करने से सूर्य की स्थिति मजबूत होगी और उच्च पद मान सम्मान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, स्थायी संपत्ति के लिए करें ये अचूक उपाय। यदि लाख प्रयत्न करने के बाद भी आपका कोई मकान नहीं बन पा रहा है या बनने के बाद बिकने की नौबत आ जाती हो तो गुड़ के ये तीन टोटके आजमाएं। प्रत्येक शुक्रवार को नियम से किसी भूखे को भोजन कराएं, उससे गुड़ हाथ में दें। दूसरा, किसी रविवार के दिन गाय को गुड़ खिलाएं। तीसरा, शनिवार के दिन शनि मंदिर में छाया दान करें और चुपचाप गुड़ रखकर आ जाएं। ऐसा नियमित करने से अचल संपत्ति बनेगी। मनोकामना पूर्ण करने के लिए करें ये अचूक उपाय। दोस्तों, अगर आपकी कोई मनोकामना है जो लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही, आपके जीवन से कष्ट खत्म नहीं हो रहे, तो आप सात गुड़ की भेलियों के साथ एक रुपए का सिक्का और हल्दी की सात साबुत गांठें पीले कपड़े में गुरुवार को बांधकर रेलवे लाइन के पार फेंक दें।
फेंकते समय अपनी कामना बोलें। ऐसा करने से मनोकामना पूर्ण होगी। भोजन में गुड़ का प्रयोग करने से सेहत लाभ मिलता है, पर यह जानकर आप चौंक जाएंगे कि थोड़ा थोड़ा गुड़ खाते रहने से धन की आवक बढ़ती है। आपको भगवान श्री गणेश को गुड़ का भोग लगाना है और फिर इस प्रसाद को आप संभाल कर रख लीजिए और थोड़ा थोड़ा सा इस वस्तु को खाते रहिए। ऐसा करने से भगवान श्री गणेश के आशीर्वाद से कार्यों में आ रही सभी बड़ाएं भी दूर हो जाएंगे और घर में धन में बरकत होगी। दोस्तों, अगर आप कर्ज से परेशान हैं, इस आसन से उपाय को करने से लाखों करोड़ों का कर्ज भी कुछ दिनों में उतर जाएगा। इसके लिए आप हनुमान जी के मंदिर में गुड़ चना उनके चरणों में अर्पित कर ऋणमोक मंगल स्तोत्र का पाठ करें, तत्काल लाभ प्राप्त होगा। भाई बहन से समझौता के लिए करें कि अचूक उपाय। दोस्तों, अगर आपको आपके भाई बहनों के साथ कोई अनबन चल रही है, प्रॉपर्टी को लेकर कोई विवाद चल रहा है या फिर किसी अन्य के साथ आपकी प्रॉपर्टी को लेकर कोई विवाद चला हुआ है, बात कोर्ट कचहरी तक आ गई है या बहन या भाइयों से कोई समस्या हो तो सवा किलो गुड़ जमीन में दबाने से समझौता होता है। ऐसा मंगलवार को करें। दोस्तों, नाग प्रयास करने के बाद भी अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही, क्या आपके बनते हुए कार्य बिगड़ जाते हैं, कार्यों में कोई ना कोई रुकावट आती है, तो दोस्तों आप जब भी शुभ कार्य करने घर से निकले या आप साक्षात्कार देने जाते समय या घर से बाहर नौकरी की तलाश में निकलते समय रास्ते में किसी गाय को आटा और गुड़ खिलाकर जाएंगे तो सफलता मिलेगी। आपके सभी कार्य बिना किसी विघ्न बाधा के पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, गुटके की आसान से उपाय कर आप अपने जीवन के कासन को दूर कर जीवन को सुख में बना सकते हैं, इसलिए इन आसान से उपाय को कर इनसे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। यूजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं, बेल आइकन को जरूर दबाएं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।